अभी मैं हूं इन दिस सिटी ऑफ ग्वालियर और मेरे पीछे जो आप बहुत ही भव्वे मंदिर देख रहे हूं यह एक्चुली दो मंदिर है एक पीछे जो बड़ा वाला मंदिर है और यह चोटा वाला मंदिर है यह दुनों मंदिर को कहते हैं सहस्तर बहु टेंपल लेकिन दीरे दीरे इसका नाम बिगाड़ दिया गया इसको कहते हैं जो आजकल कॉमनली फेमस है वह है सास बहु टेंपल उसकी ऊपर भी हिस्ट्री है सो विदाउट एनी डिल है लेट्स गो सो यह मंदिर का नाम बिगाड़ के सास बहु टेंपल इसलिए बना दिया गया अपने आप क्योंकि राजा मान सिंग की जो मा थी वह भगवान विश्नु की बहुत बड़ी भगती तो उन्होंने बड़ा मंदिर बनवाय था भगवान विश्नु के लिए फिर राजा मान सिं जो अगल बगल है तो इसलिए कालांतर में नाम बदल के कर दिया गया साज बहु टेंपल लेकिन असली नाम है सहस्त्र बाहु टेंपल तो यह मेरे चारो तरफ यह है भगवान विश्नु का मंदर जो राजा मान सिंग की माँ भगवान विश्नु की पूजा करती थी इन दिस अ यूमांगा स्ट्रॉक्चर एंड इतनी सुंदर सुंदर आटिफेक्ट्स यह पिलर्स में और इनकी दिवारों में हैं अमेजिंग तो मेरे पीछे जो आप पेडस्टल देख रहे हो यह हवन कोड़न है और मेरे पीछे यह जो रूम आप देख रहे हो यहीं पर भगवान विश्णों की मूर्ति स्थापे थी यहीं पर उनकी पूजा होती थी तो विश्णों भगवान की मंदिर से निकलते ही सामने में जो शिव मंदिर है वो आपको दर्शन होता है जो शिव मंदिर है वहां से आपको पीछे फोर्ड भी दिखता है उसका पूरा प्राचीर भी दिखता है और पूरा का पूरा बगल में ग्वालियर का शहर भी दिखता है फ्रम बर्ड्स आई व्यूव मेरे पीछे जो पेडस्टेल है यह अचली वो पॉइंट है जहां पर शिव मंदिर है और मेरे पीछे पूरा का पूरा ग्वालियर शहर आपको दिखता है तो ग्वालियर अगर आते हो तो यह एक एंशेंट और बहुत ही ब्यूटिफल टेंपल सहस्त्र बाहु टेंपल बहुत लोगों ने इसका नाम बिगाड़ दिया बट मैं मानता हूं कि हिंदु धर्म के सबसे जो मंदिर का सही नाम है उसी नाम से उसको बुलाना चाहिए फैशन के लिए कम से कम मंदिरो का नाम नहीं बदलना चाहिए तो इसको जरूर विजिट करने आँ पीछे में ग्वालियर फोट उसकी बाउंडरी देख रही है और मेरे इस तरफ पूरा का पूरा गवालियर शहर from a bird's eye view वीडियो में ऐसी लाता रहूंगा एंज्वा अगर वीडियो पसंद है तो सब्स् चीर्स